DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees. Online admission open. Visit dpsajmer dot in.
राजस्थान में कोरोना वायरस संक्रमित पाए गए दो माह के एक बच्चे की गुरुवार को मौत हो गई। अतिरिक्त मुख्य सचिव रोहित कुमार सिंह ने बताया कि मूल रूप से आगरा के दो माह के बच्चे को बुधवार को यहां एसएमएस अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, जिसकी गुरुवार को मौत हो गई। उसे हृदय संबंधी बीमारी भी थी। वहीं अजमेर की यदि हम बात करें तो अजमेर में गुरुवार को सात नए कोरोना पॉजिटिव के मामले सामने आए हैं, जिसमें चार रोगी पहले से क्वारंटाइन सेंटर में मौजूद हैं। इन चारों मरीजों की पहली जांच रिपोर्ट कोरोना नेगेटिव आई थी, लेकिन उसके बाद दूसरी बार जब उनके दोबारा सैंपल लिए गए तो इनकी जांच रिपोर्ट कोरोना पॉजिटिव आई है। वहीं एक मरीज रिको एरिया पालरा से सामने आया है और एक मरीज पूर्व में पॉजिटिव पाए गए मरीज का ही परिजन है, जिसको आरआरटी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के आधार पर जेएलएन अस्पताल में भर्ती कराया था। इस मरीज में कोरोना के किसी प्रकार के कोई लक्षण नहीं है। वहीं एक और जो मरीज इस वक्त सामने आया है, ये मरीज की जो कॉन्टैक्ट और ट्रैवल हिस्ट्री है ये उदयपुर से बताई जा रही है। अजमेर जिले की स्थिति की अगर हम बात करें तो जिले में कुल आठ हज़ार पाँच सौ चौरानवे सैंपल लिए गए, जिसमें से दो सौ इकतालीस मरीज कोरोना पॉजिटिव पाए गए। वहीं अच्छी खबर ये भी है कि गुरुवार को कोरोना के बारह मरीज कोरोना मुक्त हो गए हैं। इन तमाम कोरोना मुक्त मरीजों को क्वारंटाइन सेंटर भेज दिया गया है और इसी के साथ अब अजमेर जिले में कुल एक सौ उन्नीस मरीज कोरोना से मुक्त हो चुके हैं। वहीं कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचाव के लिए बाहर से आने वाले और संदिग्ध मरीजों को होम आइसोलेशन में रखा जा रहा है। पूरे जिले में ऐसे चौदह हज़ार सात सौ सत्तर लोग हैं और इनकी निगरानी के लिए शिक्षा विभाग के करीब तीन हज़ार छह सौ बीस कार्मिकों को तैनात किया गया है। होम आइसोलेशन का उल्लंघन करने वाले लोगों को चिन्हित कर उनके खिलाफ आपदा प्रबंधन और महामारी अधिनियम के तहत मुकदमा दर्ज करवाया जा रहा है। ग्यारह मई को ऐसे चार मामले सामने आए थे जिनमें एफआईआर दर्ज करवाई गई है। मुख्य जिला शिक्षा अधिकारी की ओर से रोजाना कलेक्ट्रेट स्थित कोविड वॉर रूम में सूचनाएं भेजी जा रही है। इसके अनुसार जिले के आठ हज़ार तीन सौ बावन घरों में चौदह हज़ार सात सौ सत्तर लोग होम आइसोलेट में रह रहे हैं। शहर में एक हज़ार तीन सौ अट्ठावन लोग होम आइसोलेशन में रखे गए हैं। इनके घरों की संख्या नौ सौ चौहत्तर है। शहर में होम आइसोलेशन में रह रहे लोगों की निगरानी के लिए छह सौ सत्रह कार्मिक तैनात हैं। इसके अलावा जिले के सभी उपखंडों में अलग-अलग संख्या है। सबसे ज़्यादा सरवाड़ उपखंड में है, जहां दो हज़ार तीन सौ छियासी होम आइसोलेट लोग हैं और इनके पाँच सौ पंद्रह घर हैं, जिसके लिए दो सौ सत्रह कार्मिकों को ड्यूटी पर लगाया गया है। ग्यारह मई को अजमेर शहर में तीन और पीसागंज में एक होम आइसोलेट व्यक्ति को होम आइसोलेशन ब्रेक की सूचना मिलने पर जिस पर चारों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा दी गई है। वहीं दूसरी ओर कोरोना महामारी के कारण जारी लॉकडाउन में कुछ और दुकानें खोले जाने के लिए राज्य सरकार ने बुधवार देर रात अनुमति प्रदान की थी, जिस पर अब अजमेर जिला प्रशासन ने भी निर्देश जारी कर दिए हैं। इनमें सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क और अन्य सुरक्षा उपायों का विशेष तौर पर ध्यान रखना होगा। जिला कलेक्टर विश्वमोहन शर्मा ने बताया है कि लॉकडाउन के दौरान रेस्टोरेंट, भोजनालय, मिठाई की दुकानों को केवल टेक अवे और होम डिलीवरी सुविधा के साथ ही खोलने की अनुमति दी गई है। इसी प्रकार ग्रामीण क्षेत्रों में सड़कों पर समस्त ढाबे भी खुल सकेंगे। हार्डवेयर की दुकानें, प्लम्बिंग, कारपेंटरिंग, पेंट आदि की दुकानें, निर्माण सामग्री, एसी, कूलर, टीवी, इलेक्ट्रॉनिक, विद्युत संबंधी इलेक्ट्रॉनिक रिपेयरिंग दुकानें एवं सेवाएं भी खोलने की अनुमति दे दी गई हैं। इसके साथ ही अब वाहन विक्रय शोरूम भी खुल सकेंगे। दुकानों में सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क, बिना मास्क पहने ग्राहकों को विक्रय नहीं करने, निरंतर सैनिटाइजेशन करते रहने का, इसके साथ ही कोरोना महामारी के संबंध में जारी समस्त दिशा निर्देशों की पालना के अजमेर के कलेक्टर ने निर्देश दिए हैं।